Hello friends, welcome to my YouTube channel. Invertebrates animals की वीडियो लेक्चर्स के इस सीक्वेंस में आज का हमारा टॉपिक है classification of phylum Protozoa. Protozoa जो फाइलम है वो सबसे पहला फाइलम है। इसके अंदर जनरल जो जंतु पाए जाते हैं एनिमल्स, वो कैसे होते हैं? माइक्रोस्कोपिक होते हैं, यूनिसेलुलर या सिंगल सेल्ड जंतु इसके अंदर पाए जाते हैं। तो यहाँ जो आप देख सकते हैं कुछ एग्जाम्पल इसमें अमीबा है, यूग्लिना है, पैरामीशियम है। इसके जनरल कैरेक्टर्स हम ऑलरेडी हमारे प्रीवियस लेक्चर्स में डिस्कस कर चुके हैं। तो आज हम देखेंगे इसका क्लासिफिकेशन। इसका क्लासिफिकेशन 1964 में दिया था बी एम होनिगबर्ग नाम के साइंटिस्ट ने, जिस जिन्होंने इसको डिवाइड किया था फोर सब फाइला के अंदर, जिसमें सबसे पहला फाइला है सार्कोमेस्टिगोफोरा, दूसरा है स्पोरोजोआ, तीसरा है नीडोस्पोरा और लास्ट है सीलियोफोरा। तो सबसे पहले हम देखते हैं इस प्रोटोजोआ का एक आउटलाइन क्लासिफिकेशन, देन उसकी अलग अलग क्लासेस या सब फाइलम या सब क्लासेस के कैरेक्टर्स हम आगे देखेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं इस इमेज में प्रोटोजोआ को हमने डिवाइड किया है चार सब फाइलम्स में। चार सब फाइलम कौन कौन से इसके? सार्कोमेस्टिगोफोरा, स्पोरोजोआ, निडोस्पोरा और सीलियोस्पोरा। इसको फर्दर हमने डिवाइड किया है। सबसे पहला अगर हम देखें सार्कोमेस्टिगोफोरा, तो सार्कोमेस्टिगोफोरा को हमने डिवाइड किया है तीन सुपर क्लास में, मेस्टिगोफोरा, ओपेलिनेटा और सार्कोडिना। इन तीनों क्लासेस, इन तीनों सुपर क्लास को फर्दर हमने अलग अलग क्लासेस में डिवाइड किया है। तो यहाँ जो पिंक कलर का इमेज आपको दिख रही है वो किसकी है? सुपर क्लास को डिनोट करती है। और जो ब्लू कलर की जो दिख रहा है आपको कलर, वो किसको डिनोट कर रहा है? क्लास को। तो सबसे पहले जो हम देख रहे हैं यहाँ के सुपर क्लास है मेस्टिगोफोरा। तो मेस्टिगोफोरा को हमने डिवाइड किया है दो क्लासेस में, फाइटोमेस्टिगोफोरा और जूमेस्टिगोफोरा। जो फाइटोमेस्टिगोफोरा है उसके जो एग्जाम्पल हैं यूग्लिना, सिरेटियम, नोक्टिलुका। उसके बाद जूमेस्टिगोफोरा है उसके एग्जाम्पल हैं लेशमानिया, ट्राइकोमोनास, ट्रिप्नोसोमा एक्सेट्रा। फिर आती है हमारी दूसरी सुपर क्लास ओपेलाइनेटा। देन तीसरी है सार्कोडाइना। सार्कोडाइना को हमने फर्दर डिवाइड किया है तीन क्लासेस में, तीन वर्गों में। सबसे पहला है राइजोपोडिया, जिसका एग्जाम्पल है हमारा अमीबा, एंटामीबा, जिससे आप अच्छे से परिचित हैं। देन पीरोप्लाज्मा, पिरोप्लाज्मिया और एक्टिनोपोडिया। तो ये इसकी तीन क्लासेस हैं, किसकी? सार्कोडेना सुपर क्लास की तीन क्लासेस हैं। नेक्स्ट अब हम देखेंगे इसका सेकेंड वाला सब फाइलम है हमारा स्पोरोजोआ। तो स्पोरोजोआ जो है उसको हमने डिवाइड किया है तीन क्लासेस में, टीलोस्पोरा, टॉक्सोप्लाज्मिया और हेप्लोस्पोरिया। तो सबसे पहला जो है इसका टीलोस्पोरिया जो क्लास है उसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं? मोनोसिस्टिस, इमीरिया और प्लाज्मोडियम। दूसरी जो क्लास है इसकी टॉक्सोप्लाज्मिया, उसका एग्जाम है टोक्सोप्लाज्मा। लास्ट जो इसकी क्लास है हेप्लोस्पोरिया, उसका एग्जाम्पल है हेप्लोस्पोरिडियम।
फिर आते हैं हम इसकी थर्ड सब फाइलम में, जिसको हम कह रहे हैं नीडोस्पोरा। तो नीडोस्पोरा को हमने डिवाइड किया है दो क्लासेस में, मिक्सोस्पोरिडिया जिसका एग्जाम है मिक्सोबोलस, देन माइक्रोस्पोरिडिया जिसका एग्जाम्पल है नोसिमा बोम्बाइसिस। लास्ट अब इसका जो सब फाइलम है वो सीलोफोरा। सीलोफोरा मतलब सीलिया से रिलेटेड है। इसकी एक क्लास है जिसको हम कहते हैं सीलिएटा। तो सीलिएटा यानी कि जो जंतु जिसके अंदर सीलिया पाए जाते हैं, तो इसका एग्जाम्पल कौन सा है? प्लाज्मोडियम वोर्टिसेला बेलेंटिडियम। तो ये हमने देखा है इसका एक जनरल आउटलाइन क्लासिफिकेशन। अब हम देखते हैं इसकी हर एक सब फाइलम, सुपर क्लास और क्लास के सामान्य लक्षण। तो सबसे पहला सब फाइलम फर्स्ट है सार्कोमेस्टिगोफोरा। तो सार्कोमेस्टिगोफोरा का जो मेन कैरेक्टर है वो क्या है कि इसका जो चलन ऑर्गन अंग है या लोकोमोटरी ऑर्गन है वो क्या है, सूडोपोडिया है या फ्लैजिला है या फिर दोनों पाए जाते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर इसका ये है कि न्यूक्लियाई ऑफ वन काइंड, एक ही तरह की न्यूक्लियक या केंद्रक इसके अंदर पाए जाते हैं। मोनोमॉर्फिक कंडीशन इसको कहते हैं। दो तरह के अलग अलग न्यूक्लियक पाए जाते हैं तो उसको क्या कहते हैं, डायमॉर्फिक। और कई तरह के अलग अलग न्यूक्लियाई पाए जाएंगे केंद्रक तो उसको हम क्या कहते हैं, पॉलीमॉर्फिक। अब आते हैं हम इसकी सुपर क्लास पे। सुपर क्लास है इसकी मेस्टिगोफोरा। मेस्टिगोफोरा को हम फ्लैजिलेटा भी कहते हैं। जैसे कि नाम से आपको पता चल रहा है फ्लैजिलेटा यानी कि इनके अंदर जो लोकोमोटरी चलन अंग है वो कौन सा है, फ्लैजिला, जिसको हम क्या कहते हैं, इसका लोकोमोटरी ऑर्गन। इसके जो सामान्य लक्षण देखें तो ये जो कैसे हैं, सिंपल हैं, सिंपल जंतु हैं, प्रिमिटिव पुराने टाइप के हैं और इनके अंदर जो बाहरी कवरिंग है, जो बाहरी कोशिका झिल्ली या पूरी बॉडी की जो बाहर का जो कवर जिससे होता है वो उसको हम क्या कहते हैं, पेलिकल। लोकोमोटरी ऑर्गन इसमें क्या है, फ्लैजिला है। न्यूट्रिशन यानी कि भोजन कैसे लेते हैं, या तो ऑटोट्रॉफिक है, अपना भोजन कैसे करते हैं ये खुद बना लेते हैं, या फिर हेट्रोट्रॉफिक है, दूसरे एनिमल्स या प्लांट्स के ऊपर डिपेंड होते हैं, या बोथ। तो इसका एग्जाम्पल आप जानते हैं कि युगलिना, युगलिना क्या करता है, अपना खाना सनलाइट के प्रेजेंस में खुद बनाता है, अदरवाइज एज ए एनिमल ये अपना खाना दूसरों के ऊपर डिपेंड होकर भी खाता है। तो इसकी जो सबसे पहली क्लास है वो है फाइटोमेस्टिगोफोरा यानी कि फाइटोफ्लैजिलेटा। फाइटो का मतलब क्या होता है, प्लांट्स। तो इसके अंदर वो एनिमल्स आएंगे जिसके अंदर क्या पाया जाता है, क्लोरोफिल पाया जाता है। क्लोरोफिल एक मेन कंपोनेंट किसका होता है, प्लांट्स का, जिसके द्वारा वो अपना क्या करते हैं, भोजन बनाते हैं। तो इन जंतुओं के अंदर जिसका एग्जाम्पल हम देख रहे हैं युगलिना है, क्रिप्टोमोनास है, वॉल्वॉक्स है, तो इनके अंदर क्लोरोफिल बियरिंग क्रोमेटोफोर्स पाए जाते हैं। तो इसकी वजह से ये क्या करते हैं, सनलाइट की प्रेजेंस में अपना फूड खुद बनाते हैं। और प्लांट की तरह इनके अंदर जो रिजर्व फूड मटेरियल है यानी कि जो स्थायी भोजन बनने के बाद इसका जमा रहता है वो किस रूप में है, स्टार्च के रूप में, जो कि प्लांट में पाया जाता है। और एनिमल में जो रिजर्व फूड मटेरियल हम जानते हैं कि किस रूप में पाया जाता है, ग्लाइकोजन के रूप में। दूसरा जो इसका रिजर्व फूड मटेरियल वो क्या है, पैरामाइलोन।
फोर्थ पॉइंट है इसका फ्लैजिला वन और टू समटाइम्स मोर, एक या दो फ्लैजिला इसमें पाए जाते हैं और कभी-कभी उससे ज़्यादा भी पाए जाते हैं। तो एग्जाम्पल हमने देख लिया यहाँ पे यूग्लिना, क्रिप्टोमोनास, वॉल्वक्स। दूसरी क्लास है जू मेस्टिगोफोरा। जू का मतलब क्या होता है? जंतु। तो ऐसे जंतु जिनके अंदर फ्लैजिला एक लोकोमोटरी ऑर्गन के रूप में पाया जाता है, तो इसको हम क्या कहते हैं? जू मेस्टिगोफोरा या जू फ्लैजिलेट। इनके अंदर क्लोरोफिल, क्रोमेटोफोर सब क्या होते हैं? अनुपस्थित होते हैं और मोस्टली ये कैसे होते हैं? परजीवी टाइप के होते हैं, पैरासाइट्स होते हैं। तो पैरासाइट जो होते हैं उसके अंदर न्यूट्रिशन कैसा है? होलोजोइक या सेप्रोजोइक, यानी कि ये दूसरे के ऊपर डिपेंड होते हैं अपने भोजन के लिए और एज ए पैरासाइट ये अपने होस्ट से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। और रिजर्व फूड मटेरियल जो है वो इसके अंदर क्या है? ग्लाइकोजन। और फ्लैजिला ही इसका जो लोकोमोटरी ऑर्गन है वो एक से कई इसमें पाए जा सकते हैं। तो इसका एग्जाम्पल आप देख रहे हैं ट्रिपनोमोनास, ट्रिपनोसोमा, लिशमानिया, ट्राइकोमोनास एक्सेट्रा, और ये सारे क्या हैं? पैरासाइट्स होते हैं। अब आती है आपकी super class B. Super class B को हम कौन सी है? ओपेलाइनेटा। तो इसकी जो सारी बॉडी होती है ओपेलाइनेटा वो किससे कवर होती है? सीलिया लाइक फ्लैजिला, यानी कि सीलिया जैसे फ्लैजिला से इसकी बॉडी कवर होती है। न्यूक्लिया इसके अंदर के अंदर दो से कई तरह के हो सकते हैं, लेकिन होते कैसे हैं? मोनोमॉर्फिक, एक ही तरह के। रिप्रोडक्शन इसके अंदर सिमेट्रोजेनिक बाइनरी फिशन के द्वारा होता है या फिर सिंगेमी ऑफ एनिसोगैमेट्स के द्वारा होता है। एनिसोगैमेट मतलब जो अलग अलग तरह के अगर गैमेट्स होते हैं तो उनको हम बोलते हैं एनिसोगैमेट्स। पैरासाइट ये जनरली कैसे होता है? ओपेलाइनेटा के जंतु कैसे हैं? परजीवी है। परजीवी किन के अंदर? फ्रॉग्स या टॉट्स के अंदर। इसका जो एग्जाम्पल आप देख रहे हैं ओपेलाइना मेन एग्जाम्पल है। इसके अंदर आती है हमारी, फिर उसके बाद थर्ड आती है सुपर क्लास सी, जिसको हम कहते हैं सार्कोडाइना। सार्कोडाइना को हम राइजोपोडा भी कहते हैं। राइजोपोडा जहाँ नाम आता है या सार्कोडाइना नाम आता है तो वहाँ हम आ, को याद आता है अमीबा, जिसका लोकोमोटरी ऑर्गन क्या होता है? सूडोपोडिया। तो बॉडी मोस्टली अमीबॉइड, इसका शरीर कैसा होता है? अमीबा जैसा होता है विद डेफिनेट पेलिकल, लेकिन इनकी बॉडी कवर किससे रहती है? एक झिल्ली से, जिसको हम क्या कहते हैं? Pellicle. Some with skeleton of some kind, किसी किसी जंतु में इनके अंदर क्या होता है? बाह्य कंकाल पाया जाता है। चलन जो होता है वो किसके द्वारा होता है? इसके अंदर सूडोपोडिया के द्वारा होता है। न्यूट्रिशन खा, खाना किस प्रकार लेते हैं? ये होलोजोइक और सेप्रोजोइक, जो बाहर से अपना फूड ये गेन करते हैं और सेप्रोजोइक कंडीशन भी इनमें पाई जा सकती है। इसकी फर्स्ट क्लास है राइजोपोडिया। राइजोपोडिया मतलब इसका जो लोकोमोटरी ऑर्गन है वो है सूडोपोडिया। और जैसे कि आप अमीबा की लाइफ साइकिल पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे कि जो सूडोपोडिया भी होते हैं वो कई तरह के होते हैं और इन जंतुओं में कई तरह के अलग अलग टाइप के सूडोपोडिया होते हैं, उसका अलग अलग नाम होते हैं, जैसे लोफोपोडिया, फिलोपोडिया, रेटिकुलोपोडिया एक्सेट्रा। तो ये अलग अलग तरह के सूडोपोडिया इनमें पाए जाते हैं। तो मेन एग्जाम्पल में इसमें देख रहे हैं हमें क्या है, अमीबा है, एंटा अमीबा है, आर्सेला है एक्सेट्रा।
फिर आती है इसकी क्लास सेकेंड एक्टिनोपोडिया। तो एक्टिनोपोडिया भी एक तरह का सूडोपोडिया की बेसिस पे इसको क्लासीफाई किया गया है। तो इसके अंदर जो सूडोपोडिया होता है मेनली किस प्रकार का होता है, एक्सोपोडिया टाइप का, जिसके अंदर एक्सल आगे की तरफ एक फिलामेंट होती है radiating from a spherical body. तो शरीर इसका कैसा होता है, स्फेरिकल गोलाकार होता है, जिसमें से आगे की तरफ एक फिलामेंट जैसा आ, निकला हुआ होता है। इसका एग्जाम्पल है एक्टिनोफायरस और सूडोस्पोरा एक्सेट्रा। थर्ड क्लास है इसकी पिरोप्लाज्मिया। पिरोप्लाज्मिया का क्या अर्थ है कि वो छोटे छोटे पैरासाइट्स होते हैं वर्टिब्रेट्स की रेड ब्लड सेल्स में, यानी कि जो कशेरुकी जंतु हैं उनकी जो लाल रक्त कणिका है उनके अंदर परजीवी होते हैं। इसका जो मेन एग्जाम्पल है वो है बेबेसिया। बेबेसिया एक मतलब पैरासाइट है, लेकिन हमने इसको स्पोरोजोआ में नहीं रखा है क्योंकि इसकी जो जीवन चक्र है उसके अंदर किसी भी प्रकार का स्पोर नहीं पाया जाता है, इसलिए हमने इसको इस सब क्लास या इस क्लास में रखा है इसको। अब आता है हमारा sub phylum second Sporozoa. Sporozoa नाम आते ही हमको पता होना चाहिए कि ये एक्सक्लूसिवली एंडोपेरासाइट फॉर्म्स, यानी कि आंतरिक परजीवी जो हैं वो सारे इसके अंदर आते हैं। लोकोमोटरी ऑर्गन इनके अंदर एब्सेंट होता है क्योंकि हम जानते हैं जो भी पैरासाइटिक फॉर्म होते हैं उनको लोकोमोशन की ज़रूरत नहीं होती, वो बॉडी के अंदर अपना स्थान लेते हैं, इसलिए इनके अंदर कोई भी चलन अंग जैसे सीलिया, फ्लैजिला, सूडोपोडिया नहीं पाया जाता है। स्पोर्स यूजुअली प्रेजेंट, तो खास जो बात है सब फाइलम की, इसके जैसे नाम से मालूम चल रहा है स्पोरोजोआ, यानी कि जिसके अंदर स्पोर्स पाए जाते हैं, तो इनके अंदर कहीं ना कहीं अलग अलग प्रकार के स्पोर्स पाए जाते हैं। तो सबसे पहली जो क्लास है इसकी है Telosporia. Telosporia spores without polar capsule and filament, naked और एंसेस्टर। तो ये भी इसमें बताया जा रहा है कि किस प्रकार का स्पोर इसमें पाया जाता है, कि स्पोर एक पोलर कैप्सूल टाइप होता है जिसके अंदर फिलामेंट पाई जाती है, वो कवर भी हो सकता है और सिस्ट भी उसके अंदर पाया जा सकता है, या स्पोर ओपन भी हो सकता है, यानी कि उसके ऊपर कोई कवर फिलामेंट कुछ भी नहीं है। तो इसका जो एग्जाम्पल है मोनोसिस्टिस है, ग्रिगेरिना एक्सेट्रा। क्लास सेकेंड है इसकी टॉक्सोप्लाज्मिया। तो टॉक्सोप्लाज्मिया का मेन लक्षण है कि स्पोर्स इसमें अनुपस्थित होते हैं, वो खाली अलैंगिक जनन या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसके अंदर पाया जाता है। इसका उदाहरण है टॉक्सोप्लाज्मा। क्लास थर्ड है इसकी हेप्लोस्पोरिया। इसके अंदर स्पोर का जो केस होता है, आउटर कवर, वो क्या होता है, प्रेजेंट होता है, पाया जाता है, और इसमें भी सिर्फ ओनली एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है। इसका जो एग्जाम्पल है वो है इस्थोस्पोरिडियम।
सब फाइलम थर्ड है हमारा नीडोस्पोरा। तो नीडोस्पोरा का जो मेन लक्षण है वो है spores with polar filament present. Spore के अंदर एक पोलर, पोलर मतलब हेड की तरफ के एरिया के अंदर एक फिलामेंट तंतु पाया जाता है। इसकी क्लास अगर हम देखें तो दो क्लास है। फर्स्ट क्लास है इसकी मिक्सोस्पोरिडिया। इसके अंदर बड़े बड़े मिक्सो मतलब बड़ा, तो लार्ज स्पोर पाए जाते हैं जो कि डेवलप होते हैं कई तरह की, कई सारी न्यूक्लियाई से, कई सारे केंद्रक से उसका डेवलपमेंट होता है। और इस इन स्पोर्स के अंदर टू से थ्री वाल्व्स पाए जाते हैं। और ये मोस्टली क्या होते हैं, परजीवी होते हैं। किसके अंदर पाए जाते हैं ये? फिशेस के अंदर पैरासाइट होते हैं। इसका एग्जाम्पल है मिक्सिडियम, मिक्सोबोलस, सिरोटोमिक्सा आदि। क्लास सेकेंड है इसकी माइक्रोस्पोरिडिया। माइक्रो मतलब छोटे, तो इसके अंदर जो एनिमल्स है उनके अंदर स्पोर्स कैसे पाए जाते हैं, स्मॉल छोटे, जो कि एक ही न्यूक्लियस से डेवलप होते हैं। और स्पोर्स के अंदर विद ए यूनिवाल्व मेम्ब्रेन, यूनिवाल्व मतलब एक ही वाल्व पाया जाता है। जैसे कि हम ऊपर क्लास में देख रहे हैं कि कई सारे वाल्व हैं, इसके अंदर एक ही वाल्व पाया जाता है। और ये जो है वो परजीवी या पैरासाइट है किसके अंदर, आर्थ्रोपोड के अंदर और फिशेस के अंदर। इसका एग्जाम्पल है नोसीमा। अब आता है हमारा सब फाइलम फोर्थ, जो कि लास्ट सब फाइलम है, उस वो है सीलोस्पोरा। सीलोस्पोरा का मतलब, सीलो से मतलब होता है जिसके अंदर सीलिया पाया जाता है। तो इसके अंदर मेन लोकोमोटरी ऑर्गन जो होता है इस फाइलम का वो क्या है, सीलिया है। And feeding organelle at some stage in the life cycle, यानी कि सीलिया या तो वयस्क एडल्ट में पाया जाता है या फिर इसकी जीवन चक्र के किसी भी टाइप में या किसी भी स्टेज पे लोकोमोटरी ऑर्गन सीलिया के रूप में देखा जाता है। इसके अंदर खास बात यह कि जो न्यूक्लियस है वो कैसा है, इसके अंदर डाईमॉर्फिक टाइप का, यानी कि दो तरह के न्यूक्लियाई केंद्रक इसके अंदर पाए जाते हैं। इसकी एक ही क्लास है सीलिएटा। सीलिएटा का जो लोकोमोटरी ऑर्गन है वो क्या है, hair like cilia present throughout life, यानी कि पूरी लाइफ में सारी ज़िंदगी इसकी बॉडी के अंदर एक हेयर लाइक यानी कि बाल जैसा रेशे टाइप जो स्ट्रक्चर है वो उसकी सारी उसकी बॉडी पे पाई जाती है। दूसरा इंपॉर्टेंट बात कि इसकी बॉडी के अंदर दो चीज़ परमानेंट पाई जाती है, साइटोस्टोम और साइटोपाइगी। साइटोस्टोम जो है एक माउथ की तरह काम करता है, मुंह की तरह, और साइटोपाइजी जो है एनल अपर्चर की तरह काम करता है। वन और मोर कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल, संकुचन रिक्तियाँ इसके अंदर पाई जाती है, एक या एक से ज़्यादा। और संकुचन रिक्तियाँ या कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल जो खास तरह से हम जानते हैं कि वो एक लक्षण है किसका, फ्रेश वाटर जंतुओं का, लेकिन ये मेराइन और पैरासाइटिक टाइप में भी पाया जाता है, किसमें, क्लास सीलिएटा के अंदर। Mostly two kind of nuclei, large macronucleus और स्मॉल माइक्रोन्यूक्लियस। दो प्रकार की न्यूक्लियाई पाई जाती है इसके अंदर, और बड़ी वाली को हम कहते हैं मैक्रोन्यूक्लियस और छोटी वाली को हम कहते हैं माइक्रोन्यूक्लियस। तो अब इसके एग्जाम्पल अगर हम देखें तो वो क्या है, मेन जो एग्जाम्पल है वो इसका है पैरामीशियम, जिसकी लाइफ साइकिल आप पढ़ेंगे आगे चल के, वोर्टिसेला, बेलेंटीडियम, डाइडीनियम एक्सेट्रा।
कुछ लाइव एग्जांपल आप देख सकते हैं कि अमीबा किस तरह का दिखता है। यूग्लीना देख रहे हैं आप, यहाँ ग्रीन कलर है क्योंकि इसके अंदर क्या पाया जाता है, क्लोरोफिल पाया जाता है। Then paramecium, Stentor etcetera. So that's all for today's lecture. Thank you so much.